सो, फिर से मैं विंडोज़ के ऊपर कुछ टिप्स शेयर करने वाला हूं और आज का जो इशू है ब्लूटूथ को लेके। अगर आप यहाँ पे स्टार्ट में आके windows 10 के ऊपर सेटिंग्स पर आएंगे और ब्लूटूथ पर आएंगे और यहाँ पे ब्लूटूथ ईयरफोन या फिर Bluetooth Speaker, एक्सटर्नल जो स्पीकर होता है कनेक्ट कर रहे हैं और कनेक्ट करने के बाद कनेक्ट तो हो रहा है प्रॉपरली, बट जो आपका जो साउंड या फिर वीडियो या फिर ऑडियो आप प्ले कर रहे हैं तो स्पीकर में वो सुनाई नहीं दे रहा है। आपका जो लैपटॉप का या फिर डेस्कटॉप का स्पीकर है उस पर चल रहा है। तो यहाँ पे एक काम करना होगा, आपको आना है विंडोज़ आर करना है कीबोर्ड से और यहाँ पे ओपन करना है services dot M S C, type करना है services dot M S C और करना है ओके। और यहाँ पे नीचे की तरफ देख सकते हैं Bluetooth audio gateway service, Bluetooth support service और ब्लूटूथ यूज़र सपोर्ट सर्विस। तो आप चाहे तो तीनों को एक बार रिस्टार्ट कर सकते हैं सर्विस को। यहाँ पे माउस से करना है राइट क्लिक और जाना है रिस्टार्ट के ऊपर और क्लिक करना है रिस्टार्ट के ऊपर। और यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि सर्विस कंट्रोल रिस्टार्ट हो रहा है। तो ऐसे आपको तीनों सर्विस को रिस्टार्ट कर लेना है। इसके बाद आपको जाना है दिस पीसी में और राइट क्लिक करके मैनेज में आना है और मैनेज पर आने के बाद आपको आना है डिवाइस मैनेजर में और डिवाइस मैनेजर में आने के बाद यहाँ पे क्लिक करना है, एक्सपेंड करना है ब्लूटूथ के जो नीचे एरो साइन है। और यहाँ पे देख सकते हैं रियल टेक ब्लूटूथ 4.2 अडेप्टर, तो इसके ऊपर राइट क्लिक करके करना है अपडेट ड्राइवर। ध्यान दीजिए आपका लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप इंटरनेट से कनेक्ट रहना चाहिए। तो यहाँ पे करना है अपडेट ड्राइवर के ऊपर क्लिक और यहाँ पे फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है search automatically for update driver software, internet से ऑटोमेटिकली फाइंड आउट करके अपडेट हो जाएगा। तो मैं कल इसको अपडेट कर लिया, इसलिए यहाँ पे दिखा है कि ऑलरेडी अपडेटेड। अगर आपके पास ये अपडेटेड नहीं है तो आपका इंटरनेट से इंस्टॉल ऑटोमेटिकली हो जाएगा और उसके बाद फिर से आप ट्राई कीजिए, आपका जो ब्लूटूथ ईयरफोन या फिर एक्सटर्नल स्पीकर है ब्लूटूथ का, कनेक्ट कीजिए और आपका ऑडियो आउटपुट सही तरीके से आएगा। सो यहाँ पे देख सकते हैं the best driver for your device are already installed. तो मैं कल इसको अपडेट कर लिया था क्योंकि मैं भी ऐसा कुछ इशू फेस किया था। सो गाइज यही था कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखा दिया। अगर ब्लूटूथ का इशू आप फेस करते हो, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।